चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वाईफाई स्टडी चैनल पर, changing the way of learning. WiFi study is a part of Unacademy. नमस्कार आप सभी को, गुड मॉर्निंग। और science की स्पीडी सीरीज में आपका स्वागत है। यहाँ पे आज सुबह नौ बजे से हम ये सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं और सीरीज का फायदा बहुत होगा। देखिए, ये जो परीक्षा में जितने अधिकतर सवाल आते हैं वो सारे science स्पीडी से आते हैं, ठीक है। science के तो सारे science स्पीडी से आते हैं, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, इसके जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे कर देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिन लगाएंगे, सारे क्वेश्चन कर देंगे। ये क्वेश्चन कवर हो गए तो science आपकी कवर हो गई, ठीक है। स्ट्रेट अवे कह रहा हूँ, सुबह नौ बजे वाली ये जो क्लास है ना, इसका कवरेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। मैक्सिमम शेयर करो सारे के सारे। ध्यान रखना, शाम को सात बजे एक मैंने लूसेंट सीरीज स्टार्ट करी है नौ बजे, सॉरी सात बजे, वाईफाई स्टडी पे सात बजे, उसे भी यूटिलाइज कर लेना। शेयर करो मैक्सिमम। चलिए तो स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा करना है, ठीक है। एक घंटे की क्लास रखी है, हर दिन हम सौ सवाल करेंगे और पंद्रह दिन में हम जो है अपने पंद्रह सौ सवाल पूरे कर देंगे, ठीक है। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। आवाज आ रही है सभी को? बस इतना ध्यान रखना, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, उसमें मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड कराऊंगा। LIVEAMAN कोड से थर्टी परसेंट डिस्काउंट लीजिए, स्पेशल नोट्स लीजिए, स्पेशल session दीजिए। Telegram channel Aman sir wifi study जरूर ज्वाइन करिए। मैं इसमें वर्ल्ड अफेयर का एक वीडियो डाल रहा हूँ, वो देख लेना। और नौ बजे डेली आओ, ठीक है। Speedy Science सीरीज आपके लिए स्पेशली लगाई गई है, ठीक है। जो भी आपके नए बैचेस है उनतीस तारीख के हैं, इसमें आप आइकॉनिक Subscription लेके जुड़ सकते हैं। एसएससी रेलवे गोल सिलेक्ट करना, कोड LIVEAMAN से पूरा डिस्काउंट लेना। आज आज ऑफर अवेलेबल है। चलो तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, बताइए व्हाइट फास्फोरस को हम किसके अंदर रखते हैं, ठीक है। व्हाइट फास्फोरस को हम किसके अंदर रखते हैं? देखो दो क्वेश्चन बनते हैं इसमें, या तो एक बनेगा सोडियम का, है ना, सोडियम का क्वेश्चन बनेगा, या तो आपका बनेगा व्हाइट फास्फोरस का। सोडियम का जब क्वेश्चन आता है, जब आता है सोडियम का क्वेश्चन, तब क्या आंसर होगा और अब क्या आंसर होगा, दोनों में फर्क है, आंसर बताइएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जब हम व्हाइट फास्फोरस को लेके आते हैं, देखो ये होते हैं रिएक्टिव। व्हाइट फास्फोरस एक रिएक्टिव जो है एलिमेंट में से एक है, तो ये किसके अंदर रखना चाहिए, कोल्ड वाटर के अंदर रखना चाहिए या केरोसिन के अंदर? ये कंफ्यूज, यही कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। बच्चे क्या करते हैं, पेपर में केरोसिन लगा के आ जाते हैं या फिर कोल्ड वाटर। कौन सा सही आंसर कमेंट बॉक्स पे लिखना। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कोल्ड वाटर इस क्वेश्चन का आंसर है। केरोसिन मत लगाना। और अमोनिया तो बिल्कुल नहीं भाई, अमोनिया पे कहां जा रहे हो, अमोनिया में कैसे रख सकते हो?
अब मैं सवाल आपसे जो पूछ रहा हूं उसका आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए, और सवाल है आपका सोडियम, सोडियम को किसके अंदर रखते हैं? ये सवाल का आंसर आप कमेंट बॉक्स पे देंगे, क्योंकि मैं हमेशा आपको जो सवाल पूछता हूं कमेंट बॉक्स पे आप जो उसका आंसर देते हो नेक्स्ट डे वो उसका डिटेल क्वेश्चन होता है, ठीक है। ये रेगुलर सीरीज है तो इसमें आपको नेक्स्ट डे डिटेल उसका जो है ऑप्शन मिल जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? At room temperature the metal that remain liquid, answer क्या है इस क्वेश्चन का बताइए बेटा। आज शाम को सात बजे पूरा एक लाइव टेस्ट 2000 क्वेश्चन की सीरीज का लगाया है एसएससी सीजीएल के बच्चों के लिए, सीपीओ के बच्चों के लिए, एसएससी के हर बच्चे के लिए और रेलवे के बच्चे के लिए। टेस्ट मत छोड़ना, शाम को सात बजे बेहतरीन टेस्ट रखा है। ये तो क्लास डेली होती है, शाम को सात बजे आज सीरीज स्टार्ट कर देंगे 2000 क्वेश्चन की, लेटेस्ट न्यू सीरीज है, लेटेस्ट एग्जाम की। चलिए, रूम टेम्परेचर में मेटल जो लिक्विड रहता, अब इसमें क्वेश्चन में आंसर एक मरकरी दे रखा है। यहां पे मैं एक और क्वेश्चन साथ में पूछूंगा। अगर मैं आपको इधर मेटल कह रहा हूं तो आप लगा रहे हो मरकरी, ठीक है, आपने लगाया मरकरी। जब मैं इस सवाल में मेटल की जगह, मेटल की जगह लिख दूं नॉन मेटल और आपसे जवाब पूछूं तो आप आंसर क्या लगाएंगे? आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे चाहिए। जो जो मैं सवाल पूछ रहा हूं वो आपको कल की क्लास में जरूर देखने को मिलेंगे। अगर बच्चे ने अच्छा आंसर दिया है डिटेल में तो स्क्रीन पे उसका नाम भी जो है देखने को मिलेगा। तो आप वाईफाई स्टडी की स्क्रीन पे अपना नाम चाहते हैं तो आंसर कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखा करो। मैं डेली बेसिस पे जो है बच्चों के कमेंट बॉक्स आंसर पे क्लिक करता हूं, ठीक है, तो आप जरूर लिखिएगा। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए, मिक्सिंग ऑफ कंसंट्रेटेड एसिड, मान लो एक अम्ल लिया या फिर एक क्षार लिया, एसिड लिया या बेस लिया, ठीक है, और उसको डाल दिया पानी में, ठीक है, तो भैया फिर तो हीट होगी, फिर तो एकदम से निकलेगी हीट, है ना। जब एकदम से हीट निकलती है तो उसे हम क्या कहते हैं? जब हीट होती है इवोल्व या निकलती है तो उसे क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जब हमने एसिड या बेस ले लिया कोई भी कंसंट्रेटेड, लेकिन ठीक है इधर ध्यान रखना, एसिड या बेस का क्वेश्चन आता है ना तो ये चीज ऑब्जर्व करनी है कि इधर लिखा क्या है, कंसंट्रेटेड लिखा है या एक्वस लिखा है। एक्वस लिखा होगा तो आंसर बदल जाते हैं, ठीक है, आपको ये देखना है। कंसंट्रेटेड है, वाटर है तो हीट निकलेगी, हीट निकलने का मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। तो दो रिएक्शन होती है, एक रिएक्शन जिसमें हीट होती है इवोल्व, जिसमें हीट होती है इवोल्व, यहां पे निकलती है, ठीक है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं, हीट जहां पर, ठीक है, यूटिलाइज होती है, ठीक है, रिएक्शन को करने के लिए, उस रिएक्शन को क्या कहते हैं? इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पे चाहिए। मैं हर क्वेश्चन के साथ एक क्वेश्चन जोड़ के रखता हूं क्योंकि ये क्वेश्चन ही आपको जो है आपका इंटरेस्ट जगेगा बेटा, पढ़ाई में ना बस इंटरेस्ट जगाने की देर होती है, आपका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। मैं जो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं उसका आंसर सर्च करके देना, जैसे मर्जी देना। आप science की तैयारी पंद्रह दिन इस क्लास में कर लो, सुबह नौ बजे स्पीडी science में आपका सारा क्वेश्चन कवर होगा। हर चीज का एक क्वेश्चन है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, जैसे इसमें प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का एक रिएक्शन क्वेश्चन आएगा, वो मैं आपको कराता हूं मैं, ठीक है। जेनरा प्लेंट्रम जो है किताब किसके द्वारा लिखी गई, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। जेनेरा प्लेंट्रम जो किताब है ये किसके द्वारा लिखी है? बेटा शेयर करना सारे के सारे, जितने बच्चे देख रहे हैं शेयर कर देना। डेली स्पीडी science सीरीज है, डेली स्पीडी science सीरीज है, शेयर कर देना। ये किताब किसके द्वारा लिखेगी? अब जैसे इसमें लेनेकस दे रखा है, कभी कभी होता है जनरल प्लेंट्रम लिखा होता है और जॉर्ज मेंडल ऑप्शन में दे देते हैं, बच्चे जॉर्ज मेंडल आगे आ जाते हैं आंसर। क्या आंसर होगा इसका, जल्दी से कमेंट करिएगा। जेनेरा प्लेंट्रम बहुत फेमस किताब है, ठीक है, बायोलॉजी के बच्चे ऑब्वियसली पढ़े होंगे थोड़ा बहुत। <clears throat> तो आंसर है लेनेकस। किसके द्वारा दी गई किताब? लेनेकस। मैं यहां पे एक चीज ऑब्जर्व कर रहा हूं, इस क्वेश्चन का आंसर दो परसेंट बच्चों ने भी सही नहीं दिया। मेरे भाई अगर ऐसे क्वेश्चन अगर गलत कर रहे हो ना तो science group D की छोड़ो, किसी भी एग्जाम के लिए group d में तो अच्छी खासी science आती है, आपको भी पता है आठ नौ दस नंबर आए हैं science के बिल्कुल। अगर पच्चीस क्वेश्चन आने चाहिए थे वैसे तो आज नहीं इतने क्वेश्चन आए नहीं इस बारी group d में, ठीक है। फिलामेंट इलेक्ट्रिक बल्ब का जो है वो किसका बनता है, कमेंट करिएगा आंसर क्या है। जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब है उसमें जो फिलामेंट होता है, देखो हमारे बल्ब में होती है हीट, और वो हीट जो है उसको सस्टेन करने के लिए टंगस्टन जरूरी है, क्योंकि टंगस्टन का बहुत हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। क्वेश्चन आपको मिलता है कि भाई इलेक्ट्रिक बल्ब में टंगस्टन ही क्यों यूज होता है, इसका कारण क्या है, बहुत ज्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट, मेल्ट नहीं होता ये, ठीक है, मेल्ट नहीं होता है ये आसानी से। कभी भी ये क्वेश्चन आए निक्रोम का, तो कोई भी हीट सब्सटेंस हो ना, जैसे बोलते हैं कि भाई जो हमारी इलेक्ट्रिक प्रेस होती है उसमें क्या यूज किया जाता है, निक्रोम यूज किया जाता है। इलेक्ट्रिक जो हमारे, ठीक है, रोस्टर्स होते हैं उसमें क्या यूज किया जाता है, निक्रोम यूज किया जाता है। कोई भी हीट का क्वेश्चन आएगा तो आंसर आपका निक्रोम होएगा, ठीक है, तब आपका आंसर क्या होगा, निक्रोम होगा। कॉमन वायर जो बनती है हमारे घरों में, ठीक है, जो वायर हम यूज करते हैं वो किसकी बनती है, कॉपर की बनती है, ठीक है, ध्यान रखना कॉपर की बनती है। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। डायमंड ग्रेफाइट से हार्डर है। अच्छा, डायमंड और ग्रेफाइट क्या एलोट्रोप्स हैं? क्या डायमंड और ग्रेफाइट एलोट्रोप्स हैं, हाँ या ना? मैं सिर्फ सवाल पूछ रहा हूं, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए, यस और नो। क्या डायमंड और ग्रेफाइट जो है एलोट्रोप्स हैं, ये क्वेश्चन का आंसर आप बताएंगे।
25 नंबर की science आ रही है और आप इंफॉर्मेशन गलत शेयर करें। मेरे प्यारे डियर, आपको मैं एक चीज बता दूं, science 25 नंबर की जो है ऑफिशियली भी लिखी है, लेकिन science के क्वेश्चन आ रहे हैं थोड़े से कम, ठीक है। जो अभी हमने क्वेश्चन देखे हैं प्री, जो जितने भी मॉक टेस्ट भी करवाए हैं, जो एनालिसिस भी किया, उस हिसाब से एकदम एग्जैक्ट 25 क्वेश्चन नहीं आ रहे, 20 नंबर कुछ ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। और मैंने जो 10 और 11 क्वेश्चन बोले वो मैंने बोले कि एसएससी सीपीओ इन सब एग्जाम में इतना क्वेश्चन बन जाता, 8 9 10 जो है क्वेश्चन इतना बन जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। देखो डायमंड जो है ग्रेफाइट से जो है हार्डर है, कारण क्या है इस क्वेश्चन का? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है उसका स्ट्रक्चर। अब जैसे इसमें लिखा हुआ है different layer of atom, tetrahedral structure, difference of crystalline structure. अब कंफ्यूजन तो होगी इसमें कि भाई स्ट्रक्चर की बात हो रही है सभी में, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो बेटा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, difference of crystalline structure. Diamond का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, ठीक है, जैसे ये कार्बन लगा हुआ है कुछ इस तरीके का, ठीक है, स्ट्रक्चर होता है। और ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर जो है कुछ ऐसा होता है, ठीक है, कुछ ऐसा होता है, स्लिपरी सा सब्सटेंस है, ठीक है, आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है इस तरीके की लेयर्स बनती है, तो ये इस वजह से ग्रेफाइट जो है स्लिपरी होता है। डायमंड का जो है पॉइंट कुछ ऐसा बनता है, ठीक है, ऐसा, ठीक है, इस तरीके का। तो ये जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर का डिफरेंस है, हालांकि दोनों एक दूसरे के एलोट्रोप्स हैं, ठीक है, है ना, लेकिन जो है इनका स्ट्रक्चर अलग है, जिस वजह से ग्रेफाइट स्लिपरी होता है, डायमंड हार्ड होता है, दोनों में फर्क है, है ना। कार्बन के हैं दोनों। एक और क्वेश्चन देखिए इस क्वेश्चन का आंसर, पल्सेस जो दालें हम कंज्यूम करते हैं वो किसकी बनती है, मतलब कौन सी कैटेगरी से, कमेंट करिएगा कौन सी कैटेगरी से है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी बेटा आंसर सभी का चाहिए, ठीक है। मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना अमन सर wifistudy. ये क्लास आपकी एंड होते ही आपको पीडीएफ मिलेगा, इस चीज की अश्योरिटी मैं दे रहा हूं, ठीक है। मेरे टेलीग्राम पे आपको हर एक क्लास का पीडीएफ, जैसे मैं आज आपको वाईफाई स्टडी पे दो क्लासेस करा रहा हूं, एक तो ये वाली क्लास और एक शाम को 7 बजे आपका पूरा 2000 क्वेश्चन का सीरीज है एसएससी सीजीएल मेंस के लिए और सीपीओ प्री के लिए, ठीक है। तो आप उस सीरीज को देखना आज शाम को कितने बजे से, 7 बजे से देखना स्टार्ट कर देना, 7 बजे से डेली बेसिस पे 7 पीएम। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, लेग्यूमिनस। देखो पल्सेस जो है इसका प्रोडक्शन कौन सी स्टेट सबसे ज्यादा करती है, बताइए कौन सी स्टेट में पल्सेस का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पल्सेस का प्रोडक्शन जो दाल होती है इसका प्रोडक्शन कौन सी स्टेट में सबसे ज्यादा होता है, इस क्वेश्चन का आंसर आप बताएंगे, कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आंसर क्या है, यूपी है या एमपी है, बताइए यूपी है या एमपी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो ध्यान रखिएगा आंसर इस क्वेश्चन का एमपी है, ठीक है, एमपी है। एक और क्वेश्चन देखिए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन।
मैंने आपको एक क्वेश्चन करा भी रखा है ऐसा, आपको पता है जो केसर है उसका जीआई टैग कौन सी स्टेट के पास है? जीआई टैग ज्योग्राफिकल इंडिकेशन कौन सी स्टेट के पास है? जल्दी से कमेंट करो। सैफरन का जीआई टैग कौन सी स्टेट के पास है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जब आपसे जीआई टैग का पूछ रहा है तो आंसर है जम्मू कश्मीर, है ना, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर की जो लैंड्स है जिनको हम कहते हैं करेवा, क्या कहते हैं? करेवा, करेवा लैंड्स होते हैं, ये जमीन का भाग होता है, सिर्फ और सिर्फ इसी भाग में सैफरन उगाया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि सैफरन कश्मीर के अलावा और भी बहुत सारी जगह जम्मू में उगा देते हैं, ऐसा नहीं है। सैफरन को उगाने के लिए एक लैंड रिक्वायर्ड होती है और वो लैंड रिक्वायर्ड जो होती है उसको कहते हैं करेवा, ठीक है। और ये जो है सैफरन प्लांट के कौन से पार्ट से निकलता है, तो आंसर इस क्वेश्चन का स्टिग्मा, ठीक है। किससे निकलता है? स्टिग्मा से निकलता है। क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, women have shrill voice, answer आप समझ गए। मैंने आपको इस क्वेश्चन को दो बारी घुमा फिरा के कराया है। अब मैं जो मैंने समझाया था दो क्लासेस में, मैंने इससे पहले दो टेस्ट ले रखे हैं, है ना, मॉक टेस्ट दो ले रखे हैं स्पीडी science के, अब दोबारा ले रहा हूं तो लगातार चलेगा, ठीक है। अच्छा पहले एक कमेंट बॉक्स पे आंसर दो, सुबह नौ बजे स्पीडी science पंद्रह दिन तक कौन कवर करेगा? मैं अश्योरिटी दे रहा हूं, आपका group d हो, आपका एसएससी रेलवे, एसएससी रेलवे का कोई एग्जाम हो, डिफेंस का कोई भी एग्जाम हो, science पंद्रह दिन में कवर हो सकती है बाय क्वेश्चन, बाय क्वेश्चन। कौन कौन सुबह नौ बजे डेली जुड़ने वाला है विदाउट एनी मतलब लैग, कोई मतलब गैप नहीं होना चाहिए, गैप कोई नहीं होना चाहिए। कौन कौन जुड़ने वाला है? सैटरडे संडे को भी मैं क्लास लेके आऊंगा, ये क्लास सैटरडे संडे को भी बंद नहीं करेंगे, कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। चाहे कोई भी टाइम हो, फिक्स अपना टाइम हमने सात बजे का रख दिया। एक बार कमेंट बॉक्स पे यस लिखना जो जो जुड़ने वाला डेली। चलो फायदा रहेगा। वुमेन हैव श्रिल वॉइस, इसका कारण क्या है? मैंने आपको एक दिन डायग्राम भी बताया था इसका, ठीक है, कि भाई ऐसा कुछ फ्रीक्वेंसी डायग्राम होता है। तो क्या ये हाई फ्रीक्वेंसी है? क्या ये हाई फ्रीक्वेंसी है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? श्रिल वॉइस होने का कारण क्या होगा? हाई फ्रीक्वेंसी होगा। मैन हैव लो फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो उनकी वॉइस श्रिल नहीं होती, ठीक है। महिलाओं की हाई फ्रीक्वेंसी होती है, इस वजह से श्रिल वॉइस होती है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, हाई फ्रीक्वेंसी होना इस क्वेश्चन का आंसर है। तो फ्रीक्वेंसी जो है पिच से संबंधित होता है और श्रिल वॉइस से संबंधित होता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बड़े प्यारे क्वेश्चन है ये सारे, एक पैटर्न के क्वेश्चन है। आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब देख रहे हो। जैसे विटामिन का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, तो विटामिन बी नाइन जो है ये किसमें मिलता है बताइए? Which of the following is found in vitamin B nine, बताइए कौन सा? एस्कॉर्बिक एसिड, रेटिनोल, कैल्सीफेरोल या फॉलिक एसिड, क्या मिलता है आंसर क्या इस क्वेश्चन का? चलिए, मैन हैज हाई एल्टीट्यूड, बिल्कुल लाउडनेस ज्यादा होती है इसी वजह से, सही बताया आप।
चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बेटा, शेयर करो मैक्सिमम। क्लास ऐसा नहीं पंद्रह मिनट बीस मिनट की क्लास है, स्पीडी science की सीरीज लगाई तो पंद्रह दिन करना है तो forty minute forty five minute at least class चलेगी, तब जाके होगा कंटेंट पूरा। चलो विटामिन बी नाइन में क्या मिलता है? अब इधर ना ये सब चीजें ध्यान रखना है, जैसे इस क्वेश्चन का आंसर है फॉलिक एसिड। अब हमें ना साथ के साथ ये भी पता होना चाहिए कि भैया एस्कोर्बिक एसिड किसमें है, बताइए कौन से विटामिन में एस्कोर्बिक एसिड होता है, जल्दी से बताइएगा कौन से विटामिन में एस्कोर्बिक एसिड होता है। रेटिनोल किसमें होता है, कौन से विटामिन में रेटिनोल होता है, ठीक है। कैल्सीफेरोल कौन से विटामिन में होता है, तो तीनों का आंसर चाहिए मुझे। चलो पहले इसका बताओ, एस्कोर्बिक एसिड का विटामिन सी, ठीक है, ध्यान रखना ए सी। चलो दूसरा रेटिनोल विटामिन ए, क्योंकि ए आर रहमान, क्लियर। और लास्ट आपका विटामिन कैल्सीफेरोल का कौन सा है, जल्दी से बताइएगा, कैल्सीफेरोल का कौन सा विटामिन है, जल्दी से बताइएगा। अच्छा यहां पे इसी पे क्वेश्चन भी आता है, कैल्सीफेरोल का विटामिन बताइए जल्दी से पहले, कौन सा विटामिन है। चलो विटामिन डी, ठीक है बेटा। टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है, अमन सर वाईफाई स्टडी। और बाकी जितने भी विटामिन है उसकी लिस्ट में एक और लेके आ जाऊंगा। आपका जो कंटेंट है इसमें मैं क्या करने वाला हूं, मैं अब आपको ना एक इमेजेस भी दिखाने वाला हूं। जैसे होता है ना कुछ टेबल होते हैं science के, कुछ बढ़िया बढ़िया टेबल हो गए, विटामिन के टेबल हो गए, ठीक है, कुछ और लिस्ट के टेबल हो गए, साइंटिफिक नेम के टेबल हो गए, ये सब मैं आपके कवर करा दूंगा। मतलब मैंने एक स्ट्रक्चर बना रखा है पंद्रह दिन की science कवर कराने का कि हाँ भाई ये ये चैप्टर है, इनके सारे क्वेश्चन होने चाहिए बच्चों के, ठीक है, वो हम कवर कर लेंगे। चलिए मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम है अमन सर वाईफाई स्टडी। आप जब ये क्लास एंड करेंगे तभी आपको तुरंत इसमें पीडीएफ आ जाएगी। जो क्लास होती है, दो क्लास होती है बेसिकली, एक ये वाली क्लास होती है नौ बजे, ठीक है, और एक सुबह शाम को सात बजे। मैं आज से दो हज़ार क्वेश्चन का लाइव सीरीज लेके आ रहा हूं, ठीक है, दो हज़ार क्वेश्चन का जो है लाइव सीरीज लेके आ रहा हूं शाम को सात बजे वाईफाई स्टडी पे। जिसको अगर लाइव सीरीज देखनी है दो हज़ार क्वेश्चन की हाई लेवल, वो इसको देख सकता है। इसमें अच्छा टेस्ट होगा, अच्छी डिटेल आएगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। Which among the following organ open in the small intestine through pylorus? Answer क्या इस क्वेश्चन का? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? इसको क्वेश्चन को समझना पड़ेगा। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा ये आपका, मैं आपको सिर्फ एक कॉमन डायग्राम बता रहा हूं। ये आपका स्टमक है, ठीक है, ये आपका पेट है, और ये आपकी छोटी आंत है, ठीक है, ये आपकी छोटी आंत है, स्मॉल इंटेस्टाइन। सवाल कह रहा है among the following organ open in small intestine through pylorus. Stomach और स्मॉल इंटेस्टाइन के बीच में क्या है? ये है पाइलोरस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? मैंने आपको सिंपल बोला है, ये आपका स्टमक है, ये आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, और बीच में जो ये पाइप है, बीच में ये जो पाइप है, ये पाइप आपकी ये है पाइलोरस। अब उस हिसाब से आप आंसर क्या लगाएंगे, जल्दी से बताइएगा, उस हिसाब से आंसर क्या लगेगा।
दोबारा बता रहा हूं, दोबारा सुनो, ये स्टमक है, ये छोटी आंत है और इसके बीच में जो खाना जाता है वो पाइलोरोसिस से जाता है। कह रहा है which among the following organ open in small intestine through pylorus. Answer क्या इस क्वेश्चन का? स्टमक इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, है ना। तो आंसर इस क्वेश्चन का स्टमक है, ठीक है, ध्यान रखना, स्टमक, पाइलोरोसिस और फिर जो है स्मॉल इंटेस्टाइन, ये कनेक्ट पता होना चाहिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कैरनलाइट किसका और है, बताइए किसका ये जो है और है, अयस्क है, कमेंट करिएगा। जैसे आपने सुना होगा कि भाई ऐसे आपको क्वेश्चन मिल जाते हैं, गलेना किसका और है, ठीक है, पीबी का और है, ऐसे ही बताइए, पीबी मतलब लेड, ऐसे ही बताइए कैरनलाइट किसका और है, कमेंट करिएगा। बताइए कैरनलाइट किसका और है, जल्दी जल्दी आंसर आना चाहिए भाई, जल्दी जल्दी आंसर चाहिए मुझे। आंसर क्या होगा, कैरनलाइट किसका और है? चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है मैग्नीशियम। अच्छा यहां पे एल्यूमिनियम लिखा है, एल्यूमिनियम किसमें से निकलता है, जल्दी से कमेंट करेगा। एल्यूमिनियम किसमें से निकलता है, कमेंट करेगा, आंसर क्या है, एल्यूमिनियम किसमें से निकलता है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बॉक्साइट, बॉक्साइट इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, बॉक्साइट इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। ये जो एलिमेंट है इसका नाम क्या है, आपको ना एलिमेंट के नाम भी पूछे आते हैं भाई। सीओ किसका नाम है, सीओ किसका नाम है, जल्दी से बताइएगा, सीओ किसे कहते हैं, कमेंट करिएगा। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आर्कित कोश, कोशिश लग तो रहा है अंकित, हो सकता है। चलिए कोबाल्ट, ठीक है, कोबाल्ट है, ऐसे ही कॉपर के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, dead substance present in phloem. देखो पहले तो फोएलम के बारे में समझो, फोएलम क्या है, ये एक ऐसा पार्ट है प्लांट में, प्लांट में जो कि फूड को ट्रांसपोर्ट करता है ना, फूड को जो खाना होता है इसको ट्रांसपोर्ट करने का काम है इसका, ठीक है, ट्रांसपोर्ट करने का काम है इसका, ठीक है। बेटा जिसको अगर किसी चैप्टर में दिक्कत हो रही, एक बात सुनो मेरी, ये क्लास ना ऐसी नहीं है कि मैं अपनी मर्जी से जो कराऊंगा वो आपको पढ़ना है, ठीक है। जैसे मैं सात बजे कभी भी सिर्फ अपनी मर्जी से नहीं पढ़ाता, आपका टॉपिक देखता हूं उस हिसाब से मैं क्वेश्चंस लेके आता हूं, ठीक है। हमेशा सात बजे की क्लास आपकी मर्जी से होती है, उसमें सारा कंटेंट आपकी चॉइस का होता है। आज भी देख लेना सात बजे आपके जो पिछले डाउट्स रहे हैं कमेंट बॉक्स पे कि सर ये टॉपिक नहीं हुआ, वो क्वेश्चन आपको मिल रहे होंगे। यहाँ पे भी आप ना अपने चैप्टर, जैसे मान लो आपको किसी को लेंस कंसेप्ट नहीं समझ आता, आपको कोई और टॉपिक नहीं समझ आता, टॉपिक का नाम लिख दिया करो कमेंट बॉक्स पे, मैं उस हिसाब से क्वेश्चन लेके आता हूं कि आपका टॉपिक आ जाए पंद्रह दिन में और आप उसको समझ लो। लेकिन आपको फिर पंद्रह दिन डेली देखना पड़ेगा, क्योंकि उसमें आपको पता नहीं चलेगा ना कि किस समय आपका टॉपिक आ रहा है, ठीक है। तो आप एक बार डेली देखना स्टार्ट कर दो और कमेंट बॉक्स में आंसर लिखा करो। फोएलम फूड ट्रांसपोर्ट करता है, अगर इसमें कोई डेप्थ सब्सटेंस है तो उसे हम कहते हैं फोएलम फाइबर, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, फोएलम फाइबर कहते हैं, ठीक है, फोएलम फाइबर कहते हैं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। <clears throat> हाइड्रोलिक लिफ्ट किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है?
बताइए। जैसे आपसे पूछा जाता आर्किमिडीज प्रिंसिपल पे क्या क्या वर्क करता है, ठीक है, ऐसे ही हाइड्रोलिक लिफ्ट किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ये सारे लॉज इंपॉर्टेंट है, Newton law, Pascal law, Archimedes law, Joule's law. Pascal law है क्या इस क्वेश्चन का आंसर? कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। हाइड्रोलिक लिफ्ट किस प्रिंसिपल पे वर्क करती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पास्कल लॉ पे, ठीक है, किस पे? पास्कल लॉ पे है, ठीक है। क्वेश्चन आपको इस तरीके के आपको मिल जाएंगे, ठीक है, कि भाई पास्कल किसकी यूनिट है। अच्छा मुझे ये बताओ, यहाँ पे मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, जब हम ये जो आपके सामने लिखा है ना न्यूटन, न्यूटन किसकी यूनिट है पहले ये बताओ, न्यूटन किसकी यूनिट है, कमेंट करिएगा। फिर बताइएगा पास्कल किसकी यूनिट है। यही से science कवर होगी भाई, यही से science कवर होगी, ऐसे science नहीं कवर होती है। जूल किसकी यूनिट है, यूनिट के क्वेश्चन आने ही आने है ना, यूनिट के क्वेश्चन आने ही आने। पास्कल यूनिट है प्रेशर की, ठीक है। न्यूटन किसकी यूनिट है, फोर्स की, ठीक है। और जूल किसकी यूनिट है, ठीक है, एनर्जी की, ठीक है। तो ये तीन सवाल आपको यूनिट के पता होने चाहिए जिसपे क्वेश्चन आपको आता है, इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिलता है। अच्छा एक सवाल बताओ, सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ये आंसर कमेंट बॉक्स। आर्किमिडीज प्रिंसिपल के अनुसार जो वाटर या फिर जो भी वाटर किसी बीकर में हम कुछ सब्सटेंस डालते हैं तो उसका जो है उसमें से वाटर डिस्प्लेस होता है। वाटर डिस्प्लेस जो होता है वो किसके बराबर होता है, मास के या वेट के? ये क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे अगर आपने आर्किमिडीज प्रिंसिपल सुना हुआ है, ठीक है, है ना। एनर्जी, वर्क डन, जूल दोनों जो है इस पे मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखें, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Substance which alter the rate of reaction, बड़ा प्यारा सवाल है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? भाई सुबह सुबह तो ऐसे सुस्त मत हो, ऐसे थोड़े एनर्जी रखो यार, आंसर बताओ, आंसर नहीं बता रहे हो। मैं दो क्लासेस करा रहा हूँ, शाम को सात बजे एनर्जी आती है, उस समय शाम को सात बजे आप फ्री होते एकदम, है ना, एक माइंड फ्रेश रहता है आपका। उस समय क्लास करा रहा हूँ, सुबह नौ बजे क्लास करा रहा हूँ, दोनों टाइम। ऐसा नहीं सुबह छह बजे ही लग गया हूँ पढ़ाने की, आप नींद नहीं खुली आपकी। परफेक्ट टाइम पे क्लासेस हो रही है जीके और science की, एक सुबह नौ बजे science और शाम को सात बजे जीके। टाइम पे पढ़ रहे हो तो बड़ी बढ़िया एनर्जी से पढ़ो, पढ़ना है तो यार बढ़िया से पढ़ना है, ठीक है। जैसे अभी इसमें लिखा हुआ कैटलिस्ट, एक लिखा है उत्प्रेरक, एक लिखा है प्रमोटर, इनिशिएटर और एक्टिवेटर। कंफ्यूजन है थोड़ी सी, लेकिन आंसर कुछ नहीं है, दिक्कत नहीं है। इसका आंसर है कैटलिस्ट, उत्प्रेरक। कैटलिस्ट हमेशा ध्यान रखना, पहली इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। कैटलिस्ट ना प्रोटीन एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, प्रोटीन एंजाइम्स होते हैं, पहली इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है।
ये जो है रेट ऑफ रिएक्शन को हमेशा इंक्रीज करते हैं। कोई कहेगा रेट ऑफ रिएक्शन को डिक्रीज कौन सा करता है, तो आंसर होगा पॉइजन। पॉइजन आपको कभी ऑप्शन में दिखे और कहे कि भाई रेट ऑफ रिएक्शन को डिक्रीज करने वाला क्या है, तो आंसर लगा देना पॉइजन। अगर रेट ऑफ रिएक्शन को अल्टर करने का क्वेश्चन आता है कैटलिस्ट लगा देना, ठीक है, ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर जो है उत्प्रेरक होगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी, इसमें से कौन सा मोशन है जो अपने आप को रिपीट करता है रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे? अच्छा ये देखो, ये है, ठीक है, ये ये ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, जाता जा रहा है। घड़ी में जो बेल होती है ना, एक घंटे बाद टुन आवाज बजती है, है ना, समझ रहे हो ना, बहुत सारी वॉचेस में ऐसा होता है, ठीक है, वॉल वॉचेस जो होती हैं, तो वो क्या है, वो पीरियोडिक मोशन है या सिंपल हार्मोनिक मोशन है? बताइए आंसर क्या होगा, सही आंसर बताना। थोड़ा सा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, यहां पे ऑप्शन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। Motion which repeat itself after regular interval of time, पांच मिनट बाद एक घंटे बाद आवाज करेगा, ठीक है। ऐसे घड़ी भी पूरे बारह घंटे पूरे जो है घूमती है चौबीस घंटे इस तरीके से ना दिन में, तो वो भी आपको बताना चाहिए आंसर क्या है। चलो तो आंसर है इस क्वेश्चन का पीरियोडिक। पीरियोडिक का मतलब क्या होता है? पीरियड आपका स्कूल में कितने घंटे का होता है? मान लो एक घंटे का पीरियड, तो हर पीरियड एक घंटे का ही तो है ना, है ना, एक घंटे बाद दूसरा पीरियड लगना ही लगना है, ये टर्म याद रखना। कभी भी बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर सिंपल हार्मोनिक मोशन लगा रहे हैं, समय समय पर गति या फिर पीरियोडिक मोशन। पीरियोडिक मतलब एक पर्टिकुलर पीरियड को कंप्लीट करेगा मोशन कंप्लीट, फिर कंप्लीट करेगा मोशन कंप्लीट, फिर कंप्लीट करेगा मोशन कंप्लीट, जैसे आपकी घड़ी काम करती है, समझ रहे हो। तो कभी भी सिंपल हार्मोनिक मोशन लगाना ही मत, ठीक है, सिंपल हार्मोनिक मोशन लगाना ही मत। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, यहां पे ना कंफ्यूजन होती है इसलिए आपको समझा रहा हूं कि गलत मत करना। मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट, हमारे अर्थ पे सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में क्या उपलब्ध है, कौन सा तत्व जो है उपलब्ध है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सबसे ज्यादा प्रचुर मात्रा में क्या उपलब्ध है? बेटा कमेंट बॉक्स पे मुझे ना आपके सवालों के जवाब चाहिए और आपका जो टॉपिक आपको पसंद है वो चाहिए और डेली बेसिस पे चाहिए। मुझे रेगुलर बच्चे चाहिए जो शाम को सात बजे भी रेगुलर पढ़ लें और इस समय भी जीके और science मेरी कवर कराने की गारंटी है। पंद्रह दिन, सिर्फ पंद्रह दिन, आज से स्टार्ट कर दो, पंद्रह दिन तक लगातार। science की स्पीडी क्लास भी आज ही स्टार्ट हुई है, नहीं ये वाली, ठीक है, ये दो टेस्ट पहले हुए थे, कोई दिक्कत नहीं, वो मैं कवर करा दूंगा। शाम को सात बजे वाली सीरीज तो आज ही स्टार्ट होनी है, शाम को सात बजे वाली सीरीज दो हज़ार क्वेश्चन की आज ही स्टार्ट होनी है। आप पहले क्वेश्चन से जुड़ोगे, पहले क्वेश्चन से ही जुड़ना स्टार्ट कर देना, ठीक है। चलो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ऑक्सीजन सबसे ज्यादा। अब ये देखो यार, यहां पे क्या गलती है, यहां पे बच्चे कह रहे हैं नाइट्रोजन, कि ये सोच के कि यार गैसेस एलिमेंट में जो है नाइट्रोजन है। बेटा नाइट्रोजन का जो 78% है ना, it is just of atmosphere.
It is just of atmosphere. रट्टे मत मारो कि आप नाइट्रोजन लिख के आ जाओ कि नाइट्रोजन है 78% लिखा हुआ, it is just of atmosphere. ये नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर है। हमसे कह रहा है अर्थ पे, हमसे कह रहा है अर्थ पे, द आंसर इज ऑक्सीजन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Law of gravitation applies to which of the following. अब जैसे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन किस पे अप्लाई करता है? ये पेन है कि मैं हूं, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन अप्लाई कर रहा है क्या हम दोनों पे? ठीक है बताओ, करेगा। लॉ ऑफ ग्रेविटेशन किसी भी ऐसे दो ऑब्जेक्ट पे अप्लाई होता है जिसका कुछ मास होता है, जिसका कुछ मास होता है, इवन 0.001 का आपका मास है, ठीक है, ध्यान रखना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एनी पेयर ऑफ बॉडी इस क्वेश्चन का आंसर है, एनी पेयर ऑफ बॉडी इस क्वेश्चन का आंसर है कि किसी भी बॉडी में जिसका मास होगा उस पर लॉ ऑफ ग्रेविटेशन अप्लाई होगा, ठीक है। इसी से universal law of gravitation constant जो है वो वैल्यू मिलती है, कैपिटल जी की वैल्यू मिलती है, ठीक है। हम एक फॉर्मूला देखते हैं ना, आर वन वाला है ना, तो वही क्वेश्चन इसमें भी बनता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसकी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा सर जीडी का क्लास कब से स्टार्ट होगा? शाम को सात बजे जीडी का क्लास चलेगा और अभी भी जो है ये science की क्लास में जीडी का क्वेश्चन आएगा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आपको मिल जाएगा बहुत सारा, ठीक है। मैक्सिमम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसकी है? तो आंसर क्या बहुत ही आसान है कि भाई सिल्वर की है। सिल्वर क्योंकि महंगा आता है, तार में सिल्वर डालेंगे तो फिर तो भैया हो गया काम, है ना। सिल्वर एक्चुअली है तो कॉस्टली ना, गोल्ड के जितना कॉस्टली नहीं है लेकिन कॉस्टली तो है। फिर हम क्या यूज करते हैं, कॉपर को यूज कर रहे हैं। Copper is second best electrical conductor, ठीक है। तो आंसर सिल्वर ही है इस क्वेश्चन का, कॉपर मत लगाना। बताइए एक किलोवाट आवर किसके इक्वल है, बताइए आंसर क्या है। चलो यहाँ पे एक किलोवाट आवर किसके इक्वल है ये सवाल है, तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या है, थ्री। देखो ये सिर्फ डाटा है, सिर्फ डाटा है, डाटा पे कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना याद कर लो। पेट्रोलियम किसका मिक्सचर है? देखो आप सभी जानते हैं कि पेट्रोलियम एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि खत्म होने वाला, फॉर फ्यूचर में खत्म होने वाला है। Something that is made of carbon, carbon का बना हुआ है क्या, हाइड्रोकार्बन का बना हुआ पेट्रोलियम? चलो तो हाइड्रोकार्बन का बना हुआ पेट्रोलियम, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिए क्या आंसर ये है, क्योंकि कभी ना कभी पेट्रोल खत्म होगा, ठीक है, डीजल एंड ऑल खत्म होगा। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भैया ये है हाइड्रोकार्बन का बना हुआ है। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी जितनी भी है उन पे क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो आपको मिल सकता है ये क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। अच्छा पेट्रोलियम कौन सी रॉक्स में से मिलता है, एक सवाल पूछ रहा हूं आपसे, कौन सी रॉक्स की लेयर्स में से मिलता है, बताइए कौन सी रॉक्स की लेयर्स में से मिलता है, आंसर आप बताएंगे। ये सब सवाल ही तो जुड़ेंगे आपके, मतलब जो आपको कनेक्ट करना है ना कि science का क्वेश्चन कहीं से ना छूटे, तो ये कनेक्ट करने के लिए आपको इन सवालों के जवाब चाहिए होंगे, ठीक है। अब जैसे एक बच्चा कह रहा है mister S R seven eight Insta पे है कोई, भैया सारे होंगे, सबका ही आइडिया भी लेकर फॉलो करोगे क्या भाई? पढ़ लो यार, सुबह सुबह इंस्टा सोशल मीडिया बर्बाद हो जाओगे एक दिन, पढ़ लो, ठीक है। यूट्यूब को अपना सोर्स मान के चलो। देखो मैं बता रहा हूं आपको, ये सब चीजें ना अच्छी नहीं लगती, ठीक है, पढ़ो, जरूरी है आपके लिए। अब क्या ही मैं बोलूं यार इससे ज्यादा। चलो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? देखो सेडिमेंट्री, बुरा मत मानना बात का, बस इतना कह रहा हूं, सच्चाई ये है जीवन की, जब तक सिलेक्शन नहीं लोगे तब तक आप इंस्टाग्राम पे कितने फॉलोअर बना लो, ठीक है, या फिर फॉलो कर लो, पढ़ लो, ठीक है, उसके बाद सारे फॉलो करेंगे, अच्छे अच्छे लोग फॉलो करेंगे, अच्छी जिंदगी जाएगी। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सेडिमेंट्री इस क्वेश्चन का आंसर है रॉक लेयर्स किसकी होंगी, है ना। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बुरा मत मानेंगे बेटा, ठीक है, बस बता रहे हैं, पढ़ो थोड़ा सा, आप पढ़ भी रहे हो साथ के साथ फॉलो भी कर रहे हो। Presence of what distinguish plants and animals, इस क्वेश्चन को ना अभी नहीं करेंगे क्योंकि इसमें दो ऑप्शन दे दिए, छोड़ेंगे, क्योंकि इवन ना ये जो सेल वेल का, सेल वॉल का ऑप्शन है ना, this is also correct, chloroplast भी ऑल्सो करेक्ट है, दोनों सही है, तो मेरे ख्याल से ए और बी दोनों होने चाहिए थे ऑप्शन में, इसको अभी मैं छोड़ के चलूंगा। Upward force and floating body, अच्छा ये पानी है, ये पानी है, यहां पे मैं डूब रहा हूं, ठीक है, मुझे तैरना नहीं आता, मैं डूब रहा हूं, ठीक है, तो भाई इस पे मेरे को बचाने के लिए एक अपवर्ड फोर्स लगेगी, हमेशा पानी भी आपको बचाता है। ये अपवर्ड फोर्स क्या है जो मुझे कोशिश करेगी डूबू ना, अगर मेरा बहुत ज्यादा वजन होगा तब मैं डूबूंगा, हल्का रहा तो पानी मुझे बचाएगा। अब वो क्या है जल्दी से बताइए, अब वो क्या है, वो है बॉयंट फोर्स, ठीक है, वो क्या है, बॉयंट फोर्स है। आप किसी भी चीज को जब, जैसे आपने ये पानी लिया बीकर में, ठीक है, आपने एक जार लिया या मग्गा लिया, मग्गा मतलब मैं कॉमन भाषा में कह रहा हूँ, ठीक है, जग कह लो, ठीक है, डिपेंड्स ऑन यू। आपने इसको ऐसे ही डाल दिया, उल्टा नहीं या ऐसे ही डाल दिया, जब आप उसको ऐसे दबाओगे ना वो एकदम से ऊपर उठेगा, ठीक है, तो वो क्या है, इसकी बॉयंट फोर्स है, ठीक है, वो क्या है, इसकी बॉयंट फोर्स है। ध्यान रखना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखेगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का मग्गा मतलब यार है हिंदुस्तानी है ना हम, तो आम भाषा तो आपको पता ही होगी, दिल्ली वाली भी पता होगी, तो वैसा, ठीक है, समझ रहे हो। Which of the following is use for ripening the fruits? फलों को पकाने के लिए हम क्या यूज करते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इथाइलिन का प्रयोग किया जाता है। आपको प्लांट हार्मोन्स पढ़ने हैं सारे, ठीक है, प्लांट हार्मोन्स सारे पढ़ने हैं, चाहे वो आपका साइटोकिनिन हो, ठीक है, चाहे वो आपका एब्सिसिक एसिड्स हो, ठीक है, सारे पढ़ने हैं आपको, जिब्रेलिन हो, एब्सिसिक एसिड, साइटोकिनिन, इथाइलिन है इस क्वेश्चन का आंसर, जो कि फलों को पकाने में काम आता है। ध्यान रखना, जो फल पकते हैं ना, आपने कभी देखा होगा बचपन में क्या होता है, बचपन में क्या अभी भी होता होगा, पपीता होता है ना, पपाया, उसको कच्चा ले आते हैं, उसको अखबार में लपेट लपेट के जो है किसी बेड वेड में डाल देते हैं जहां पे अंधेरा होता है, और वो अगले दिन देखते हैं सुबह पक गया, या फिर ऐसे ही बनाना के साथ करते हैं। बेसिकली क्या होता है कि ये जो हार्मोन होता है, ये हार्मोन ना अंधेरे में ज़्यादा एक्टिव रहता है, ठीक है, ध्यान रखना, फल हमेशा रात को ज़्यादा पकते हैं, ये हार्मोन अंधेरे में ज़्यादा एक्टिव होता है, ठीक है, डार्कनेस में फ्रूट रिपाइनिंग ज़्यादा होती है, ये भी बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको मिल सकता है कि किस समय में जो है फ्रूट रिपाइनिंग, फलों का पकना ज़्यादा होता है किस समय में, तो एट द नाइट या फिर एट द डार्क, डार्कनेस में जो है सबसे ज़्यादा होता है, ध्यान रखना चाहिए, मतलब कॉमन चीज़ है, पता होनी चाहिए आपको। मोस्ट कॉमनली ब्लीचिंग एजेंट कौन सा, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताएंगे, है ना, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जैसे ये क्वेश्चन है, चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, बिल्कुल डियर जो जो नाम दे रहा है मैं आपको ये बोल रहा हूँ ना, आप कमेंट बॉक्स पे आंसर लिखा करो, मैं स्क्रीन पे आपकी इमेज लगाऊंगा, ठीक है, फोटो भी लगा देना, साथ के साथ टैग कर देना, बिल्कुल लगाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस आंसर तो बताओ यार, कमेंट बॉक्स पे आंसर बताया करो कुछ चीजों के। मोस्ट कॉमनली ब्लीचिंग एजेंट जो है ये कौन सा है, क्लोरीन है। ये बड़ी कॉमन सी बात है कि वाटर के साइड इफेक्ट्स को हटाने के लिए क्लोरीन को यूज किया जाता है सो that कि वो ब्लीच कर सके, ठीक है, ये आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, dimension of which of the following is same as impulse. Impulse क्या होता है, पहले इस इंपल्स को समझो। इंपल्स ना सेकंड लॉ ऑफ मोशन से जुड़ा हुआ है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन से जुड़ा हुआ। इसका एग्जाम्पल है कि जब बॉल एकदम से आती है तो हम ऐसे नहीं भागते कि हमने ऐसे कैच कर लिया, हम इसको ऐसे लेके जाते हैं। वो क्या करते हैं हम, इंपल्स होता है फोर्स इनटू टाइम, कि जो फोर्स लग रही है ना उसको हमें रोकना है, हमें कोशिश करनी है कि उसमें थोड़ा सा वक्त लगे, उसको हम ऐसे इसलिए लेके जाते हैं। अब सेम वैसे यूनिट किसकी है, सेम वैसे यूनिट किसकी है, तो ध्यान रखना मोमेंटम, मोमेंटम की सेम वैसे ही डायमेंशन है जैसे इंपल्स के डायमेंशन है, ठीक है, क्योंकि कारण यह है कि मोमेंटम भी कहीं ना कहीं जो है किससे जुड़ा हुआ है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन से जुड़ा हुआ है, सिंपल सा पढ़ना है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, common name of sodium bicarbonate क्या है, इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा।
आंसर क्या इस क्वेश्चन का? बेटा जिस जिसको क्लास में मजा आता है एक बार लिख दिया करो मजा आ गया, ठीक है। या फिर आपको अच्छा लगता है क्लास तो कमेंट बॉक्स में आंसर चाहिए, और रेगुलर चाहिए बच्चा, ठीक है, कि आप पढ़ रहे हो, रेगुलर पढ़ रहे हो। दो क्लासेस शाम को सात बजे और सुबह नौ बजे, science सुबह नौ बजे, शाम को सात बजे, दो हज़ार क्वेश्चन की नई सीरीज आज से स्टार्ट हो रही है। आज से जुड़ोगे तो फायदा होगा, ठीक है। मैं आपको बहुत अच्छा कंटेंट देने वाला हूं शाम को सात बजे, जो डिटेल कंटेंट होगा पूरा, ठीक है। टेस्ट तो होगा, डिटेल होगा, लेकिन बेकिंग सोडा इस क्वेश्चन का आंसर है। वैसे आपको जितने भी ये सोल्ट आपको दे रखे हैं ना, बेकिंग सोडा हो गया, बोरेक्स हो गया, एप्सोम हो गया, सोडियम बाइकार्बोनेट हो गया, सोडियम हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट हो गया, पीओपी हो गया, जिप्सम हो गया, इसका एक आधा क्वेश्चन पक्का मिलेगा, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए हु इन्वेंटेड एरोसोल कैन. बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एरोसोल कैन किसने इन्वेंट किया, आंसर क्या है? ये फैक्ट है, फैक्ट है, लेकिन इतना खतरनाक फैक्ट है। बच्चे ने करा होगा एरिक याद, बच्चे ने करा होगा एरिक याद, और मास्टर निकला तेज। मास्टर ने Eric Rothemund, Eric Matthew, Eric Trim और एरिक फ्लेयर लिख दिया और हो गया गेम खराब। ऐसा ही होता है, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन बहुत आसान होते हुए बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि कारण क्या है इस क्वेश्चन का कि टीचर जो है वो है क्या बोलते हैं इंटेलिजेंट, उसने चाइना वाला सवाल बना दिया कि बेटा पढ़ो एरिक, सिर्फ एरिक पढ़ने से काम नहीं बनेगा, पूरा पढ़ के आते, सरनेम पढ़ के आओ, ठीक है, नेक्स्ट टाइम आना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए intensity of magnetic field depend करता है किस पे? बताइए मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी किस पे डिपेंड करती है? अच्छा यहाँ पे यूनिट पूछिए, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं है। आंसर इस क्वेश्चन का ampere per metre, ampere per metre. चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, branch of biology dealing with the study of cell, cell is equal to cytology, है ना। अच्छा मैं इसमें से एक सवाल पूछ रहा हूं आपसे, मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, क्या इसमें से कोई स्टडी, अभी मैं आपकी गेम करूंगा, ठीक है, आपकी गेम मतलब ये समझ जाऊंगा कि आप में से कौन इतना महानुभाव है जिसको सब कुछ पता है। इसमें से क्या कोई स्टडी हिस्ट्री से संबंधित है? क्या इसमें से कोई स्टडी हिस्ट्री से संबंधित है? आंसर बताइएगा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा, बताओ क्या इसमें से कोई स्टडी हिस्ट्री से संबंधित है? कोई है बताने वाला कि नहीं? एक जावेद हरीपुर, जावेद हरीपुर ने सही आंसर बताया। और कोई जो जो बताए? महावीर ने सही आंसर बताया है, नीलम ने भी सही आंसर बताया है, यूबी ने भी सही आंसर बताया, और कोई? यूबी के बाद और कोई? और नहीं है कोई? चलिए समझदार हो, यानी कि तीन से चार बच्चे समझदार निकले और नहीं निकला। विश्वजीत ने भी सही बता दिया, विश्वजीत ने कहा मैं क्यों कमजोर पड़ूं, मैं भी इंटेलिजेंट हूँ। चलो ठीक है, चलिए सिकंदर ने भी सही आंसर बता दिया, शिवाराज ने भी सही आंसर बता दिया। मतलब जो बच्चे यहाँ पे हिसका हिस्टोलॉजी देख के हिस्ट्री लगा रहे आंसर, इंटेलिजेंट हो बहुत ज्यादा, ठीक है, लेकिन इतना इंटेलिजेंट होना नहीं है, ठीक है। Histology is the study of tissue. उतक जो होते हैं ना, उतक सेल के बाद आते हैं उतक, जो कोशिका होती है, कोशिका से बनते हैं उतक, और उन उतक की स्टडी को हिस्टोलॉजी कहते हैं। और भाई हिस्ट्री मत लगा देना गलती से, ठीक है, बहुत अच्छा लगेगा पेपर में मेट्रो तक आते आते, ठीक है, ध्यान रखना है इस क्वेश्चन का। चलो एक और क्वेश्चन देखिएगा, हिस्ट्री का हिस्टोलॉजी नहीं है। हाइड्रोजन बॉम्ब जो है इसकी इन्वेंशन किसने करी थी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर बुरा मत मानिएगा, बस चेक कर रहा था, और ऐसा मैं चेक करवाता रहूंगा, ठीक है, समय समय पर वक्त वक्त पे पता चलता रहना चाहिए कौन इतिहास के पन्नों में अपना नाम अमर कर सकता है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? हाइड्रोजन बॉम्ब का इन्वेंशन बहुत आसान है, ठीक है, एडवर्ड टेलर ऑप्शन में दे रखा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन। वैसे सारे इंपॉर्टेंट है, टेस्ला के द्वारा क्या खोजा गया, फैराडे के द्वारा, ये ये दोनों इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, इन पे भी क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, हो गया क्वेश्चन करा है अभी, है ना। देखिए हम मोटर कार के जो हेडलाइट्स होते हैं उसके ग्लेयर्स को एलिमिनेट करने के लिए क्या लगाते हैं, पोलराइड्स यूज कर लेते हैं। बड़ी कॉमन सी बात है कि आगे से रोशनी ना आए वो हम यूज करते हैं, पोलराइड्स यूज करते हैं, बहुत ही आसान। बताइए फ्लोरेंस सी सिक्सटी होता है क्या? सी सिक्सटी होता है, सी एटी होता है। कार्बन का एलोट्रोप है, ठीक है, जिसमें कितने कार्बन होते हैं बताइए जल्दी से। आंसर क्या, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। डेली क्लास होती है, मेरे टेलीग्राम पे पीडीएफ आ जाएगी। ऑलमोस्ट हमने क्वेश्चन कर लिए, अभी आप मेरे पास टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, मैं इसके क्लास के एंड होते पीडीएफ डाल रहा हूँ। उसके बाद हम शाम को सात बजे जुड़ेंगे wifistudy पे, कोई छोड़ना मत यार, शाम की सात बजे क्लास। इतनी मेहनत जितनी मैं इस क्लास में कर रहा हूँ ना, उसका दुगना मेहनत मैं शाम को सात बजे करता हूँ। कंटेंट प्रोवाइड कराने में और कंटेंट लाने में, दोनों चीज़ों में मेहनत है, ज़्यादा क्लासेस नहीं है अपनी ये, और शाम को सात, और कंटेंट लाने में भी मेहनत है और डिलीवर करने में भी, तो आपको फायदा होगा, आपको चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है, फुल एनर्जी के साथ। द आंसर क्या इस क्वेश्चन का? सी सिक्सटी इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। फीडबैक मैकेनिज्म रेगुलेट करता है हमारी बॉडी, हमारी बॉडी में किसको? रिफ्लेक्स एक्शन, हंगर या फिर हार्मोन। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चल तो आंसर है हार्मोन, ठीक है। चलिए this is the final question, answer बताइएगा। फाइनल क्वेश्चन आप सभी के सामने, ये फाइनल क्वेश्चन है। चलो मैं इस क्वेश्चन का आंसर जो है कमेंट बॉक्स पे चाहता हूं। आज का क्वेश्चन यहां पे हमने छोड़ा है, पंद्रह सौ क्वेश्चन की सीरीज है, यहां पे हमने आज सवाल को छोड़ा है, इस सवाल का जवाब इसमें कौन सा एंडोस्पर्मिक सीड नहीं है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे चाहिए। कल की क्लास यहां से स्टार्ट होगी, 1500 क्वेश्चन है पूरे, यहां से कल की क्लास स्टार्ट होगी, ठीक है। हमें यहां से आंसर चाहिए, मैं कल से इस क्वेश्चन को यहीं से स्टार्ट करूंगा, ठीक है। छोड़ना मत सारे के सारे, इस क्लास को रेगुलर देख लो, टाइमिंग आपकी फिक्स है, ठीक है। जो टाइमिंग है इधर से स्टार्ट करेंगे, याद रखिएगा। क्वेश्चन अपना याद हो गया होगा, दिमाग में सेट हो गया होगा। ये मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, अमन सर वाईफाई स्टडी, ठीक है। सर्च करो जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड हैं उसमें जुड़ जाओ, है ना। पीडीएफ में अभी जस्ट दो मिनट में डाल रहा हूं। आप क्या करना, सात बजे वाली क्लास का लिंक यहीं पे मिलेगा। सात बजे एक बार एटलीस्ट इस टेलीग्राम चैनल को ओपन करके देख लेना। एक दिन आओगे ना सात बजे, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। डेली पढ़ना स्टार्ट करो। ये क्लास डेली सुबह नौ बजे हो रही है, ठीक है, स्पीडी science के नाम से। Daily general science speedy science के hundred question practice mock test के साथ हो रहा है। इसमें आप इन्वॉल्व हो सकते हो, अच्छे से अपना डाउट क्लियर कर सकते हो जो भी है, ठीक है। डाउट कमेंट बॉक्स पे लिख देना, उसको अगले दिन सोल्व कर देंगे। सात बजे जुड़ जाइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, Aman sir wifi study. Thanks lot, मिलते हैं आप सभी से। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें मेरा, और कमेंट बॉक्स पे आंसर जरूर लिखें जो सवाल मैंने आपसे पूछा है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट क्लास को, जो भी होगी पीडीएफ में डाल रहा हूँ।